अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिए फॉर फ्यूचर अपडेट्स के लिए।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जो Punjab school education board additional Punjabi के एग्ज़ाम निकालता है क्वार्टरली, उसके जो फॉर्म कैसे फिल होंगे और डॉक्यूमेंट्स आप कहाँ सबमिशन करेंगे, पूरा ही प्रोसेस आज के इस वीडियो में प्रोवाइड करूँगा मैं आपको। सो, देखिए, ये जो फॉर्म फिलिंग होती है पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड और भाषा विभाग एग्ज़ाम लेता है, लेकिन जो भाषा विभाग एग्ज़ाम है वो आपका टीचिंग के लिए, एजुकेशन के लिए वैलिड नहीं है। तो उसके लिए आप पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड का एग्ज़ाम फिल कर सकते हैं। भाषा विभाग के लिए अगर आपने इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आपको फेसबुक पर सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। हमारे ही जो यूट्यूब का चैनल का नेम है, सेम नेम से आपका होगा मेरा फेसबुक पेज, उसको फॉलो करिए, कमेंट करिए, साथ के साथ आपको as soon as possible reply मिल जाएगा। तो चलिए प्रोसीड करते हैं, हमारा पंजाब स्कूल एजुकेशन बोर्ड का एग्ज़ाम कैसे फिल करेंगे। सो उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और नीडी फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा, so that they also know the whole process जो आपको ज़रूरी है while form filling. So website पर जाएंगे P S E B dot A C dot in, Punjab school education board की वेबसाइट है। नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे, ऑनलाइन फॉर्म्स में जाएंगे। जब आप ऑनलाइन फॉर्म्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको लिंक मिलेगा online examination for Punjabi additional April. ये अप्रैल का भी चल रहा है। एक आपका दिसंबर में रजिस्ट्रेशन होता है जिसका एग्ज़ाम जन में हो जाता है, फिर एक फेब में निकलता है उसका एग्ज़ाम मार्च में हो जाता है, एक एग्ज़ाम आपका मार्च में निकलता है, सॉरी अप्रैल में जो भी निकला हुआ है इसका एग्ज़ाम आपका विद इन सभी के एग्ज़ाम वन मंथ के अंदर हो जाते हैं और रिजल्ट आपका वन मंथ के अंदर आ जाता है। इससे जो अगला एग्ज़ाम है वो आपका होगा October में, उसकी रजिस्ट्रेशन आपकी सितंबर में हो जाएगी। लेकिन इन्होंने लगभग पिछले साल से फ़ी जो काफ़ी हाई कर दी है। पहले इनकी जो फ़ीस रहती थी सिर्फ October की रहती थी थर्टी वन हंड्रेड, लेकिन पिछले साल से इन्होंने सारे जो फीस हैं मेरे ख्याल से पूरी ही हाई कर दी है। फोर्टी वन हंड्रेड फीस है ओनली। जो अभी तक आपका जैन का एग्ज़ाम गया है उसमें आपकी थर्टीन फिफ्टी थी, मतलब अप्रॉक्सीमेटली आप फोर्टीन हंड्रेड लीजिए इंक्लूडिंग आपकी हार्ड कॉपी। तो इस बार इन्होंने बाकी जो है आपका मार्च का, then ये निकल रहा है थर्ड आपका एडिशनल अप्रैल का, और इससे आज October है उसकी फ़ीस आपकी रहेगी फोर्टी वन हंड्रेड। तो उसके लिए वेबसाइट पर जाएंगे, ऑनलाइन एप्लीकेशंस के अंदर आपको मिलेगा online examination form for additional Punjabi exam April twenty twenty four batch. इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। आप यहाँ पर न्यू यूज़र पर क्लिक करेंगे, आपकी डिटेल मांगेगा। कौन कौन सी डिटेल मांगेगा, ये डिटेल आपका बैच कौन सी ईयर में आपने ये टेंथ किया था, कैटेगरी सेम आएगी, क्लास कौन सी है, टेंथ प्राइवेट है बाय डिफ़ॉल्ट रहेगा, कौन से बोर्ड से किया वो फिल करना है, मंथ और कौन से आपने किया था पास आउट, पास इसमें रिजल्ट आएगा, कितने मार्क्स आए थे वो फिल करेंगे। मैट्रिक का रोल नंबर क्लास टेंथ का आप डीएमसी से ले लेना। ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर आपके दोनों सही होने चाहिए, बिकॉज कम्युनिकेशन प्रोसेस जो भी ये बोर्ड करेगा आपसे सेम दोनों नंबर्स, मतलब दोनों जो डिटेल्स आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर करेगा। जब आप इसको रजिस्टर कर लेंगे आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। ये रेफरेंस नंबर मेन है, इसको आप नोट कर लेंगे और रेफरेंस नंबर और जो आपका रोल नंबर है वो लॉगिन डिटेल्स होंगी आपकी। ये सारी डिटेल बाय डिफ़ॉल्ट आएगी, बाय डिफ़ॉल्ट आएगा, बाय डिफ़ॉल्ट आएगा, बाय डिफ़ॉल्ट आएगा। आपको नेम चूज़ करना है, father name, mother name, date of birth, email ID by default होगा, फ़ोन नंबर बाय डिफ़ॉल्ट होगा, जेंडर चूज़ करेंगे, कैटेगरी सेम रहेगी, मतलब ऑल कैटेगरीज की फ़ीस सेम रहेगी, जो भी आपकी कैटेगरी बेशक जो आप मर्जी फिल कर लीजिए उसके अकॉर्डिंग। सो हमारी जनरल है, हमने जनरल फिल की है, एरिया रूरल है, अर्बन है, रिलीजन आएगा, अगर आप में कोई फिजिकल डिसेबिलिटी उसके अकॉर्डिंग यस नो करेंगे और ये ऑप्शन आपने यस करना है। फिर उसके बाद आप coloured photo and sign upload करेंगे, यहाँ पर एड्रेस देंगे अपना, अदर स्टेट के हैं तो यहाँ अदर स्टेट चूज़ कर लेंगे। फीस स्ट्रक्चर सभी का सेम है, बेशक आप पंजाब के हैं या अदर स्टेट के हैं। मैट्रिक का यहाँ पर सर्टिफिकेट अपलोड होगा और आइडेंटिटी प्रूफ में आपके ये डॉक्यूमेंट्स आएंगे, कोई भी आप इनमें से यूज़ कर सकते हैं, Aadhaar card, voter card, PAN card, driving licence etcetera. Subject by default रहेगा। ये सारी डिटेल फिल करके आप अपडेट पे क्लिक करेंगे। कई बार आपका फॉर्म लॉग आउट हो जाता है, आप दोबारा लॉगिन करेंगे, बट ये कि आपने रेफरेंस नंबर याद रखना है, ठीक है। आप दोबारा लॉगिन करेंगे, फिर से कई बार डिटेल आपको फिल करनी पड़ती है, फिर से अपडेट करेंगे तो ये सारी डिटेल आपकी यहाँ पर अपडेट हो जाएगी। उसके बाद अगर आपका ये फ़ोटो का, सिग्नेचर का, ये डॉक्यूमेंट्स का साइज़ अगर जो भी इन्होंने डायमेंशंस दिए उसके अकॉर्डिंग नहीं होगा तो फिर से बोलेगा साइज़ सेट करके उसको दोबारा अपलोड करें। अपलोड करके आप उसको अपडेट करेंगे तो डिटेल आपकी अपडेट हो जाएगी, सेव हो जाएगी उनके सर्वर में। उसके बाद अगर आपने कोई एडिटिंग बननी, यहाँ पर ऑप्शन आएगा edit application form, edit application form या एडिट, उसके बाद आएगा सबमिट, देन सॉन। तो आप यहाँ पर अगर सब कुछ सही है सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद आपका फॉर्म मैसेज आएगा कि आप फॉर्म को फाइनल लॉक करके कोई भी डिटेल को एडिट नहीं कर सकते। पॉपअप को ओके करेंगे, आपका सारा डिटेल लॉक हो जाएगा, जैसे मेरा यहाँ पर हो गया, व्यू पेज आपका अपीयर हो जाएगा, डायरेक्ट लिंक आपका आ जाएगा proceed to pay online fees. Fees का देख लीजिए, फीस जैसे मैंने आपको बताई फोर्टी वन हंड्रेड, लेकिन सॉरी फोर्टी टू हंड्रेड है इस बार, हंड्रेड रुपीज़ में आपको कम बता गया। आप ऊपर जाएंगे, यहाँ पर लिंक मिलेगा एच डी एफ सी का, proceed to pay online, popup पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, पॉपअप आएगा, ओके करेंगे। उसके बाद आपका फ़ीस का लिंक जनरेट हो जाएगा, डायरेक्टली इनके अकाउंट में फ़ीस जाएगा, दिया गया है। उसके बाद यहाँ से आप जो भी मोड यूज़ करना चाहते हैं, H D F C, other bank, net banking, wallet, सोन, मैं आपको यही प्रेफर करूँगा। यहाँ पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, एक बार फ़ीस पे करिए, अगर अपडेट नहीं होती कम से कम फोर्टी टू आवर्स का वेट करिए। अगर आपने सेम टाइम पे दो या तीन बाद फ़ीस पे कर दी, आपकी फ़ीस नॉन रिफंडेबल होगी। बेशक आप बोर्ड जाएं, जहां मर्जी जाएं, आपकी फ़ीस रिफ़ंड नहीं होती। ये एक्सपीरियंस काफ़ी बच्चों के साथ हो चुका है जो मेरे साथ मेरे सब्सक्राइबर्स हैं और उनके कमेंट्स वगैरह या मेरे जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं उन पर बात होती रहती है। डबल फीस पे मत करें। अगर कोई प्रॉब्लम आती है मुझसे कॉन्टैक्ट कर लें, बोर्ड वाले फ़ोन नंबर नहीं उठाएंगे आपका, ट्राई करके देख लीजिएगा। फिर भी यू आर वेरी लकी अगर नंबर उठा लें, मैं आपको नंबर भी इनका शो कर देता हूँ। जब आप एडिशनल फॉर्म पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तो चलिए नहीं है, तो यहाँ पर देखिए नीचे जाएंगे, कॉन्टैक्ट अस पे जाएंगे, उनको मेल भी कर दीजिए आप। अदरवाइज़ यहाँ पर जो इनके कॉन्टैक्ट डिटेल्स ईमेल आईडी, आप इसमें मेल में अपनी क्यूरी दे देंगे, जो भी आपका डाउट है कॉल करके उनको बता दीजिए। तो ये तो हो गया आपका फॉर्म फिलिंग। लेकिन फॉर्म फिलिंग के बाद फर्दर प्रोसेस क्या है, ध्यान से सुनिएगा। जब आप सारा फॉर्म फिल कर लेंगे तो आपके फॉर्म फिलिंग के बाद एप्लीकेशन फॉर्म जनरेट होगा, उसको आप प्रिंट करेंगे, जो जो डिटेल्स उसमें मांगी है फ़ोटो लगाकर फिल करेंगे, डिक्लेरेशन को फिल करेंगे। सारा कुछ फिल करने के बाद एक एप्लीकेशन फॉर्म, दूसरा आपका क्लास टेंथ की ज़ेरॉक्स कॉपी, आधार कार्ड की xerox copy, mean to say photo state और दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो। ये आपने वन टू थ्री तीनों चीज़ें और एक फ़ोटो, चारों चीज़ें लेकर किसी भी स्कूल से, एनी स्कूल, प्राइवेट है या गवर्नमेंट है चलेगा, आपने अटेस्टेड करवा लेना। अटेस्टेड करवा कर आपने उनको क्या करना है, देकर आना है। कहाँ देकर आना है? मोहाली। एड्रेस क्या रहेगा, मैं एड्रेस आपके सामने शो कर देता हूँ। सो यहाँ पर एड्रेस देखते हैं कौन सा दिया उन्होंने, या दिस वन, यहाँ दिया गया है main office, education branch, Punjab school education board, S A S Nagar, Mohali. वहाँ पर आपने ये पोस्ट भी कर सकते हैं। अगर कई बार ऐसा होता है कि पोस्ट आप जो करते हैं तो पोस्ट कई बार उनको कह सकते हैं अगर कोई कमिंग लगे तो आपको वहाँ बुलाते हैं, आपका जाना ज़रूरी नहीं है। अगर कोई आपका कुलीग है, फ्रेंड है, रिलेटिव है और एनी वन एल्स जो आपका चंडीगढ़ या मोहाली में रहता है, उसके थ्रू भी आप डॉक्यूमेंट्स अपने भेज सकते हैं। वहाँ पर ये डॉक्यूमेंट्स आप सबमिट करवाएंगे। वहाँ पर जो भी पर्टिकुलर ब्लॉक होगा आप गेट कीपर से पूछ लेना या रिसेप्शन पे पूछ लेना, वो आपको गाइड कर देंगे कि आपने कहाँ डॉक्यूमेंट सबमिट कराने हैं। तो वहाँ पर सबमिट कराकर आप फर्दर जो भी प्रोसेस है नेक्स्ट वेबसाइट पे आ जाएगा। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, काफ़ी मेरे सब्सक्राइबर्स ऐसे भी हैं जिनके कमेंट्स आते हैं कि सर हमने डॉक्यूमेंट्स तो जमा करवा दिए थे, वहाँ पर सबमिशन कर दी थी, लेकिन हमें दोबारा कॉल आई कि आप यहाँ आकर डॉक्यूमेंट फिर से सबमिट करवाइए, हमसे डॉक्यूमेंट गुम गए हैं। तो काफ़ी ये जो डिपार्टमेंट्स हैं थोड़े वो करते हैं, पंजाबी में बोल सकते हैं अनगहली, और अपनी लैंग्वेज में आप बोल सकते हैं नॉन सीरियस होते हैं, थोड़ा सा ये ज़्यादा ध्यान नहीं देते। सो प्लीज़ मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ जो भी डॉक्यूमेंट्स है प्रॉपर आप जिस भी ब्रांच में जाएंगे वहाँ पर उनसे रिक्वेस्ट करिए कि सर ये हमारे डॉक्यूमेंट्स हम काफ़ी दूर से आए हैं, तो इनको आप प्लीज़ थोड़ा संभाल के रखिएगा, हमें दोबारा ना आना पड़े। Because इससे मेरी लास्ट टाइम दो तीन सब्सक्राइबर से बात हुई थी, कोई राजस्थान से था, कोई हरियाणा से था, कोई तो बेचारा बहुत ही दूर से था, उनको आने के लिए बहुत टाइम लगता था। आपको पता है नौकरी की ज़रूरत हर एक पर्सन को है, तो उसके लिए तो जो भी आपने एजुकेशन क्वालिफिकेशन है फॉर पर्टिकुलर जॉब, तो उसके लिए आपको पूरी करनी पड़ेगी, तभी आपको जॉब मिलेगी, जो भी उनके टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं, तो उसके लिए एग्ज़ाम देना पड़ता है। तो बाकी I think all over चीज़ें मैंने आपको एक्सप्लेन कर ही दिया। फिलहाल फिर भी कोई क्यूरी या क्वेश्चन आपके माइंड में रहता है, आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप, फेसबुक पेज या व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करके जो भी उसमें एडमिन होगा उसको मैसेज कर सकते हैं और वो आपकी क्यूरी का हंड्रेड वन परसेंट सोल्यूशन करेगा। सो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, फर्स्ट टाइम विजिट किया ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करेगा, नीडी फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करेगा for future updates. Study material, question papers, पुराने नए सब कुछ, सॉफ्ट कॉपीज आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी विदाउट एनी चार्जेस। तो उसके लिए हमारे सोशल मीडिया ग्रुप को ज़रूर फॉलो करें। So thank you friends for watching this video and for your available.